सौ का वर्गमूल कितना होता है? वर्गमूल को कैसे लिखते हैं बच्चों? हम अपना अंडरूट चिन्ह के द्वारा लिखते हैं। यहाँ पर हम अपना कौन सा विधि काम में लेंगे? अभाज्य गुणनखंड विधि। इस विधि में करना क्या है? देखिए बिल्कुल सिंपल है। दी गई संख्या के हमें अभाज्य गुणनखंड करने हैं। अभाज्य गुणनखंड करने के लिए हमें क्या करना होगा? अपनी अभाज्य संख्याओं का भाग देना होगा। अभाज्य संख्याएं कौन सी है? दो, तीन, पाँच, सात। सर्वप्रथम दो का भाग दिया सौ में, यहाँ साइड में लिख के दे सकते हैं कितनी बार जा रहा है, पचास बार। फिर पचास में दो का भाग पच्चीस बार। पच्चीस में देखिए दो का भाग नहीं जा रहा है तो किसका भाग देंगे? तीन का चेक करेंगे, तीन का नहीं जा रहा है, पाँच का भाग जा रहा है। नहीं जाने का मतलब क्या है? जब भाग देंगे तो आपका सेंसफल जीरो नहीं आएगा। सेंसफल जीरो आ रहा है मतलब भाग जा रहा है, सेंसफल जीरो नहीं आ रहा है, जीरो से बड़ा मतलब भाग नहीं जा रहा है। पच्चीस में पाँच का भाग दिया पाँच बार, फिर पाँच में पाँच का भाग आपका एक बार। तो सौ के हमारे अभाज्य गुणनखंड क्या आ गए? दो कितनी बार है? दो बार। पाँच आपका कितनी बार है? दो बार। हमें क्या चाहिए इसका वर्गमूल? करना क्या है? बिल्कुल सिंपल है। दो समान संख्या का जोड़ा, दो समान संख्या का जोड़ा, प्रत्येक जोड़े में से एक बार इस संख्या को यहाँ लिखेंगे और गुणा करेंगे, कितना आ गया? दस। तो इस प्रकार से सौ का वर्गमूल हमने अपना अभाज्य गुणनखंड विधि से निकालना सीखा। अन्य video देखने के लिए YouTube पर Surendra khilery सर्च करो।